आज किस वीडियो दोस्तों आप लगसा शेयर करने वाला हूं टॉप 5 ऐसे मैथट्स जिसे आप किसी भी Android डिवाइस के लॉक को अनलॉक कर सकते हैं इस वीडियो को आप लोगोंने लास तक देखते रहना है अगर वीडियो अच्छे लगी तो दोस्तों साथ शेयर करके वीडियो को लाइक जरूर करना एंड अगर अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं कहा तो सब्सक्राइब करके बेल कर नौटिफिकेशन को जरू करता रहें तो चले शुरू करते हैं एंड लेस के स्टार इड नंबर वन भी दूसरों हम लोग बात करेंगे फेक्टरी रिसेट के बारे में फेक्टरी रिसेट इस वन अफ थे बेस्ट मेथट तो रिमोव एन एंड्रॉइड लॉग यह बहुत ही सिंपल सा मैथड है और यह 100 परसेंट वर्क करता है औलमोस्ट हर एंड्रॉइड डिवाइस पर इंड इसको करने का मैथड बहुत ही सिंपल है जस्ट आप लोगों ने अपने मोबाइल को रिकवरी मोड में बूट करने का मैथड गूगल करने का मैथड गूगल करने आपको वहां से समझ आजएगी आपका मोबाइल आटमेटिकली कस्टम रिकवरी मोड में या आपके ऑफिशल रिकवरी मोड में बूट कर जाएगा इट ड़सेंट मीन कि आपके पास कस्टम रिकवरी हो या ना हो कि अगर मोबाइल की स्टॉक रिकवरी है तो उससे भी आपका मोबाइल इजिली फैक्टर reset हो जाएगा and आपने क्या करना है अपने mobile के recovery mode में जाकर आप लोगों ने wipe data and factory reset वाले option को select करके and then power button से आप लोगों ने select करना है yes and yes करके आपका mobile reset होगा, कुछ इसकी processing होगी, processing के बाद आपका mobile restart होगा and then boom आपका जो lock है वो unlock हो जाएगा second number भी दोस्तों हम लोग बात करेंगे DR phone unlocker application के बाद में DR phone unlocker एक बहुत ही बैतरीन application है जो कि किसी भी Android device या iPhone से lock को remove करता है without data loss and इसके लिए से आप Google कर सकते हैं इसके official website पर visit करके आपको सारी information मिल जाएगी वहां से and secondly मैं अगर आपको read कर देता हूं कि iPhone Android unlock करता है just one click में without data loss but इसमें हमारे पास कोई data loss कोई आपके पास knowledge की जरूरत नहीं है इससे बहुत ही simple सा है and यह compatible है iOS 12 तक and Android 9.0 तक भी compatible है iPhone, Samsung, Huawei, Xiaomi, LG, etc. जितने भी Android devices है वो इस पे work करता है इसके Android device जो lock का है उनको यह remove करता है iOS की भी but यह इसके लिए आपके पास PC का होना या laptop का होना जरूरी है and इसके लावा इसमें जितने भी आपके पास lock होते हैं चाहिए face lock है, fingerprint lock है and आपके पास pass code है या आपके पास कोई भी किसी तरह भी lock लगा हुए आपका वो remove करता है and इसको कैसे आप लोगोने use करना है उसके लिए से हम आप लोग को guide कर देता हूँ इसके application आप लोगोने download करनी है यह paid application है यह free application नहीं है and इसमे quick access है highest success rate है इसका and कोई data loss नहीं है इसमें and इसके अलावा अगर यह method आपके पास work नहीं करता है यह तो यह money back guarantee के भी आपको promise करता है कि हम आपको payment आपकी वापस करेंगे and secondly यह application आपके पास कुछ इससरा से होगी install होने के बाद इसको open करना है paid purchase करने के बाद आपके पास कुछ इससरा का interface आएगा so यहां पर आप आपस आता है screen lock removal का एक option होता है आप लोगोंने select करना screen lock removal को and then हमारे पास कुछ इससरा का interface आएगा आप लोगोंने just start पे click करना है and start पे click करने के बाद mobile को अपने data cable के जरीए PC या laptop से connect करना है make sure कि आपके पास data cable अच्छी quality का हो ताके data transferring सही तरीके से हो सके so जैसी आप select करेंगे आपके mobile पे कुछ इससरा से pop up आए का window तो आप लोगोंने select करके yes करना है एक कर देना है अगर ना भी तो इसलीया से आप लोगोंने परिशान नहीं हो न एगा and इसके बाद आप लोगोंने यहां पर अपने mobile का remove हो जाएगा, mobile आपका restart होगा, restart होने के बाद आपका code remove कर दिया जाएगा, so ये भी एक successful method है बट ये paid method है, third number पे दोस्तों हम लोग बात करेंगे find my device की service के बारे में, find my device Google की service है and ये बहुत ही बेतरीन service है, इस service के जरीए आप अपने mobile को track भी कर सकते हो, अपने mobile में जितना भी data है वो उसको delete कर सकते हो and उसके security logs को भी remove कर सकते हो so आप लोगोंने just google करना है इस site को and google करने के बाद आप लोगोंने वो ही ID login करनी है, जो आपके mobile में given हो Google ID वो ही login करनी है, जो आपके play store में वहाँ पर आप लोगोंने login की वी थी, so यहाँ पर आपके पास complete information आजएगी आपके mobile की location यहाँ पर given होगी and number of devices जो इस पर connected है वो भी आपको दे दिये जाएगे कि इतने number of devices यहाँ पर आपसे connected है and secondly, इसके core भी यह फाइदा है कि आपके mobile का EMI number भी given होगा आप EMI number बहुत ही important होता है, अगर आपने mobile की insurance की हुई है क्योंकि highly developed countries है, so वो अपने mobile की insurance करते हैं so insurance करने के बाद आपका mobile आपसे गोम हो जाता है तो आप उसको reclaim कर सकते हैं so यहाँ पर आपके पास सारी information given है and just आप लोगोंने device को select करने करने के बाद उसकी information को आप लोग वहां से ले सकते हैं, इसका EMI number and सारा कुछ data वगयरा and उसकी location वगयरा तक trace कर सकते हो, इसके बाद यहाँ पर आपस तीन options है, play sound के लिए से secure device and erase data device के नाम से so play sound अगर आप करते हैं तो तक्रीबन 5 minutes तक उस mobile पे ringing होगी आपके mobile पे जिसमें आपकी गूगल आइडिया आपने जो device select कि हो उस पर 5 minutes तक ringing होगी so यह आप यहाँ से stop कर सकते हैं, इसके बाद हमारे पास जो option है secure device के नाम से, secure device के नाम से option हमारे पास basically तब use होता है जब आपका device आपसे गुम हो जाए और आप एक message देना चाहरे हैं कि यह device मेरा है, तो kindly आप मुझे से contact करें मेरे number पे and या जो भी आप message उससे देना चाहें, so मैं simply यहाँ पर search करना हूँ, please return my device and contact number is given, my contact number is given below so यह एक message में यहाँ पर type कर रहा हूँ, आपको दिखाने के लिए and जो second मेरे पास box है, उसमें just आप लोगों ने अपना contact number type करना है, so यहाँ पर contact number type करते हैं, so type करने के बाद आप लोगों ने device, secure device पर select करते ही, आपके पास आप mobile की screen भी देख सकते हैं, कि वही message मेरे पास यहाँ पर आ रहा है, please return my device, contact number is given below, just आप इस पर tap करेंगे, so mobile से automatically call चली जाएगी आपके number पर, जब अगर वहाँ पर tap करेंगा, तो आपके mobile पर automatically call आजाएगी, so आप उसके contact number भी आपको मिल जाएगा, so वहाँ से आप अपने mobile को claim कर सकते हो, तो यह भी बहुत बड़ी service है, so अगर make sure कि आपके mobile में same ID login हो, third option हमारे पास बहुत ही important है, जो इस वीडियो के लियाद से है, वो है erase device, erase device में क्या है, कि आपके mobile में जितना भी data है, वो delete हो जाएगा, and आपका mobile automatically restart होगा, and जितने भी इसमें lock थे, वो सारे reset हो जाएगे, so यह एक तरह का factory reset, आप इसे कह सकते हैं, factory reset होगा, so यह से soft reset कह सकते हैं, soft reset होगा, तो इससे क्या होगा, कि आपके mobile में जितने भी locks लगे होंगे, वो खतम हो जाएगे, and आपका mobile आपको सही तरीके से मिल सकते है, so यह भी एक बहुत ही अच्छा method है, अगर आप apply करते हैं, then, fourth number पर दुस्तों में आप लोग सार जो method शीर करने वालों, यह बहुत ही बेतरीन method है, यह बहुत ही powerful method है, but यह सिरफ Samsung के लिए valid है, Samsung mobiles वालों की एक service है अपने customers के लिए, so आप लोगों ने Google करना है, Samsung my device या my mobile के नाम सी को website पर आना है, and website भी जाने के बाद आपके पास यहाँ पर login का option होगा, आप लोगों ने यहाँ पर login करना है, and आप लोगों ने same account login करना है, जो आपके mobile में आपने पहले से login किया होगा, so आपने click सबसे पहले क्या करना है, अपने mobile के settings में आना है, and settings में आने के बाद यहाँ पर आप लोगों ने search करना है, find my device, find my mobile, एक option आप लोगों ने search करना है, जो कि आपको आपके mobile के lock screen and security में गेवन होगा, so आप लोगों ने search करना है, find my device, so find my device, search करेंगे, आपके पास एक option आजाएगा, आप लोगों ने इस पर tap करना है, and tap करने के बाद आप लोगों ने यहाँ पर login करना है, so आप लोगों ने आप लोगों ने यहाँ पर login करना है, ताकि कभी भी अगर आपके पास मसला आता है, issue आता है, तो आप लोगों को यह issue solve होगा यहाँ से, so आप लोग create account भी कर सकते हैं, आप लोगों ने अगर पहले से account बनाया हुआ है, तो आप लोगों ने जिस्ट यहाँ से sign in करना है इसमें, and sign in का process यहाँ से जैसे ही remove होता है, आप लोगों ने फिर अपने laptop या PC या किसी दूसरे mobile से भी आप लोग यह use कर सकते हैं, it doesn't mean कि आपके पास PC का होना जुरूरी है, इसे कोई फर्क नहीं पड़ता, so जैसी आपके पास account यहाँ से login हो जाए, so यह एक necessary pointer आज आपके mobile में account login होना चाहिए, इसके बाद same account आप लोगों ने Samsung की website पे आप लोगों लोग ने लोग इन करना है, so आप लोगों ने जैसी login कर लिया account, then आप लोगों के पास अपने device का जितना भी आपके mobile आपके device का data है, जितने भी number of devices connected है, सारा आपको given होगा, इसके बाद आपके mobile का model number, आपके mobile का EMI number and सारा कुछ यहाँ बेगी बनोगा, and आप लोगों ने जैस्ट आपर Samsung and इसके लबाद यहाँ पर एक option होगा, जैसे का फस्तारे options हैं, ringing, आप लोग ring भी कर सकते हैं, आपने mobile को lock भी कर सकते हो, उसमें से data erase कर सकते हो, अगर आपका data बहुत important है, and आपका mobile आपसे गुम हो चुका है, तो आप उसका backup बना सकते हो, backup बनाने के बाद अपने mobile में, अगर आपके contact number बहुत messages आपके बहुत important है, तो आपके retrieve calls and messages भी आप लोग option भी आप लोग select कर सकते हो, इसके बाद unlock भी कर सकते हो, अपके बाद यहां से कर सकते हो, extend battery life के बाद यहां पर एक और option आपके पास given होगा, save, set guardian, set guardians के नाम से भी एक option आपके पास given है, and यह भी आप लोग कर सकते हैं, तो यहां पर बहुत सारी options आपको given हैं, कि आप लोग क्या करना चाह रहे हैं, यह एक बहुत powerful tool है, samsung वालों की अपने customers के लिए, आप लोग लॉग कर सकते हो, अपने mobile का data backup बना सकते हो, उसको unlock कर सकते हो, अप लोग अपने mobile के messages, और अपने mobile के contact तक आप लोग backup उसका बना सकते हो, तो यह भी एक बहुत बड़ा features है, अपने customers के लिए, चलते हैं next option की दर्फ and last हमारे पास है, 5th method and 5th method हमारे पास है forgotten password के नाम से है, forgotten password यह भी एक features है, so maximum mobiles में यह given होता है, बट कुछ mobiles में यह given नहीं होता, आप लोग ने just race में क्या करना है, कि 3-4 मरतबा, अगर आप किसी mobile का lock वगएरा find करना चारे हैं, so आप लोग ने 3-4 मरतबा, wrong password या wrong code आप लोग ने या pattern वगएरा type करना है, type करने के बाद 30 seconds का option होगा, and then आप बारे पास आपके bottom में 2 options आपके पास given होगी, एक होगा emergency call, and second आपके पास होगा forgotten pattern के बारे, या forgotten password के आपका पास option होगा, just आप लोग ने इस पर tap करना है, and tap करने के बाद आप लोग ने क्या करना है, आपके आपसे यहाँ पर मांगा जाएगा, answer questions भी हो सकते हैं, question answers भी हो सकते हैं, and secondly अगर आपको Google account आपका याद है, जो Google account आपके Google उस mobile में connected था, शेयर करने के लिए, and इसके लाव भी कफसारे methods हैं, जो आप लोग के साथ शेयर करने के काबेल है, but यह important मुझे लगे, and मुझे लगा कि यह methods बहुत ही important है, आप लोग के साथ शेयर करने के लिए, so मिलते इंशालला नहीं वीडियो में, इसी तरह की अच्छी च्छी वीडियो के लिए मेरे अप चैनल को सब्सक्राइब करें, and मिलते इंशालला नहीं वीडियो में तब तक के लिए बहुत सारा ख्याल रखे, thank you so much for watching, bye bye, take care, allahfiz.